Hey guys, welcome to e-commerce talk YouTube channel. Guys, आज का जो वीडियो है वो उन सेलर्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है जिन्होंने अभी अभी glow road में सेलिंग स्टार्ट की है या फिर glow road में सेलिंग स्टार्ट करना चाहते हैं। गाइज, आज के इस वीडियो में मैं आपको glow road में आप ऑर्डर कैसे प्रोसेस कर सकते हैं और मैं कैसे ऑर्डर प्रोसेस करता हूं अपने सेलर पैनल पे जाकर के आपको दिखाने वाला हूं। तो गाइज, आज का ये वीडियो अगर आप ऑर्डर प्रोसेसिंग करना सीखना चाहते हैं glow road की तो आपको ज़रूर देखना चाहिए। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सो गाइज़, अपना ऑर्डर प्रोसेस करने के लिए glow road में हमें अपना सप्लायर अकाउंट से लॉगिन करना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पर जस्ट गूगल में glow road सप्लायर लॉगिन मैंने लिखा है और यहाँ पर हमें लिंक मिल गया है। ये लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है। अब आपको सप्लायर लॉगिन पे क्लिक करना है और अपने सप्लायर अकाउंट से लॉगिन हो जाना है अपना लॉगिन क्रेडेंशियल यूज करके। तो हमारा जो लॉगिन ईमेल एड्रेस है वो हमने दे दिया और अपना जो पासवर्ड है वो आपको यहाँ पर फिल करना है एंड then login पे क्लिक करना है। अब गाइस, जब हम लॉगिन करेंगे तो क्या होगा कि हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा। कई बार जाता है, कई बार डायरेक्ट लॉगिन हो जाता है। तो ओटीपी मांग रहा है तो हम यहाँ पर ओटीपी जो है वो फिल कर देते हैं। तो वेरीफाई करने पर हम अपने अकाउंट पे लॉगिन हो चुके हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं माई ऑर्डर का आपको सेक्शन मिल रहा है। My order के सेक्शन में यहाँ पर आपको मिल रहा है न्यू ऑर्डर टू प्रोसेस, इसमें आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर क्लिक करने पर आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर ऑर्डर प्रोसेसिंग के हमारे तीन स्टेप हैं। फर्स्ट में आपको ऑर्डर एक्सेप्ट करना है, then generate invoice and manifest, then upload manifest. तो फर्स्ट स्टेप पे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर जितने भी आपके पेंडिंग ऑर्डर होंगे वो ऑर्डर्स आपको शो कर जाते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पेंडिंग ऑर्डर हमें शो कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट ऑल पे क्लिक करना है तो आपके जितने भी ऑर्डर्स है वो सिलेक्ट हो जाएंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं डाउनलोड ऑर्डर का एक ऑप्शन मिलता है, तो इस पर हम क्लिक करते हैं पहले। तो इससे मेनली क्या होगा कि आपको जो भी ऑर्डर आपने सेलेक्ट किया है उसका एक्सेल शीट आपको मिल जाएगा और उस एक्सेल शीट को यूज कर सकते हैं आप अपना जो भी डेटा वगैरह अगर आपको मैनेज करना है उसके लिए, तो ये आप डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी आप कंफर्म ऑर्डर्स पे क्लिक करेंगे तो हमारा जो एक्सेल सीट सॉरी इनवॉइस जो है वो हो जाएगा डाउनलोड और हमारा ऑर्डर जो है वो कंफर्म हो जाएगा। तो हमने हमें करना क्या है, हमें कंफर्म ऑर्डर पे क्लिक करना है। तो यहाँ एरर आ रहा है, हमें यहाँ पर वेट भी डालना होगा। जो पैकिंग के बाद आपका प्रोडक्ट का वेट है वो आपको यहाँ पर डाल देना पड़ेगा। तो यहाँ पर हमने पैकिंग के बाद अपना ऑर्डर का वेट डाल दिया है और यहाँ पर हम कंफर्म ऑर्डर पे क्लिक कर देते हैं। अब ये गाइस हमसे पूछेगा हमारा shipping address, sorry pickup address, pickup आप कहाँ से होगा, तो यहाँ पर आपका डिफ़ॉल्ट एड्रेस से होगा और ऐड एड्रेस पे आप कोई न्यू एड्रेस अगर पिकअप कराना चाहते हैं तो वो भी ऐड कर सकते हैं। तो अभी हम डिफ़ॉल्ट एड्रेस से ही पिकअप कराएंगे और यहाँ पर हम प्रोसेस पे क्लिक कर देते हैं। तो अभी हमें गाइस प्रोसेस पे क्लिक करना है, तो प्रोसेस पे हमने क्लिक किया और इसके बाद हमारा जो ऑर्डर है उसका मिनी फर्स्ट और लेबल जो है वो जनरेट हो जाएगा। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर डाउनलोड सेलेक्टेड लेबल का ऑप्शन आ रहा है। सो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो ऑर्डर्स है वो आ गए हैं। अब हम सेलेक्ट ऑल फिर से करना होगा हमें और यहाँ पर आप देख सकते हैं download selected invoice and manifest का ऑप्शन आपको दिख रहा है। तो आपको सिंपली क्या करना है, इस पर क्लिक कर देना है।
क्लिक करने के बाद हमारा जो लेबल है वो डाउनलोड हो जाएगा और इनवॉइस भी उसी में आपको मिल जाएगा। तो डाउनलोड पे हम क्लिक करते हैं, ये प्रोसेस लेगा और हमारा एक न्यू पेज देख सकते हैं ओपन हो गया है जिसका आपको प्रिंट लेना है। यहाँ पर बेसिकली क्या है, आप देख सकते हैं एक पीडीएफ फाइल है, जितने भी आपकी ऑर्डर आईडी हैं उसके यहाँ पर आप देख सकते हैं फर्स्ट दो कॉपी आपको मिल रहे हैं, सॉरी दो पार्ट है। फर्स्ट में आप देख सकते हैं टैक्स इनवॉइस है और नीचे के साइड में आपका शिपिंग लेबल है। तो जो शिपिंग लेबल है वो प्रोडक्ट जब आप पैक करेंगे तो उसके ऊपर आपको लगाना है और टैक्स इनवॉइस आपको प्रोडक्ट के अंदर डालना है। तो इसे आपको बीच से कट कर लेना है या आप सिंपली इसे मोड़ के जो आपका अगर पीओडी अगर आपका है तो आप उसके अंदर भी डाल सकते हैं। तो इसको आपको प्रिंट आउट ले लेना है। तो यहाँ पर ये हमारा हो गया सेक्शन लेबल का। आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर आप इस पेज को रिफ़्रेश करेंगे तो ये जो ऑर्डर आईडी है ये आपका यहाँ से हट जाएगा। इस पेज को आप जब रिफ़्रेश करेंगे और ये अपलोड मिनी फर्स्ट वाले सेक्शन में चला जाएगा। तो इस पेज को मैं रिफ़्रेश करता हूँ, फिर मैं आपको शो करता हूँ। तो देखिए अभी जो ऑर्डर आईडी है यहाँ से हट गए हैं और ये सारे ऑर्डर्स का क्योंकि ये प्रोसेस हो गए हैं तो अपलोड मिनी फर्स्ट वाले सेक्शन में चले गए हैं। तो आप अपलोड मिनी फर्स्ट जो सेक्शन है थ्री नंबर में उस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं आपका डिलीवरी से कितने ऑर्डर्स जाने वाले ये आपको शो कर रहा है, डेट भी शो कर रहा है। अब इसको आप प्रिंट कीजिए। प्रिंट पे क्लिक करने के बाद आपका जो मिनी फर्स्ट है वो आपका डाउनलोड होगा और देख सकते हैं मिनी फर्स्ट में आपको यहाँ पर डिलीवरी पिकअप बॉय का साइन लेना है, कॉन्टैक्ट नंबर लेना है, पिकअप कब हुआ है वो लेना है। तो ये सब कुछ आपको इसमें फिल करना है और इसको प्रिंट आउट लेके और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक आपको अपलोड का भी ऑप्शन मिलता है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, ये आपको सारे ऑर्डर आईडी हैं, ए डब्ल्यू डी नंबर है, कितने ऑर्डर जाएंगे। यहाँ पर आपको इस पर क्या करना है, आपको पिकअप बॉय का साइन लेना है और यहाँ पर देख सकते हैं अपलोड का ऑप्शन है। तो अपलोड के ऑप्शन में जाकर के जब पिकअप हो जाएगा तो उसे अपलोड में जाकर के अपलोड कर दीजिए उस मिनी फर्स्ट को। तो इस तरह गाइज आप glow road में ऑर्डर प्रोसेस कर सकते हैं। आज का वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिएगा, साथ ही अपने चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब। इस चैनल पर मैं आपके लिए ऑनलाइन सेलिंग से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ।